आज ऐसे समय में एक गाय की पुकार एक गव माता जब कृष्ण गाय चराने जाते और लाखो गईयाओं मैंसे कोई एकाद गईया कृष्ण से विलग हो जाती बिछड जाती तो वो गईया कृष्ण से निवेदन करती थी कृष्ण से एक पुकार करती थी और कहती थी हे कनिया तुम धूडो मुझे गोपाल मैं खोई गईया तेरी तुम धूडो मुझे गोपाल मैं खोई गईया तेरी सुधलो मेरी गोपाल मैं खोई गईया तेरी सुधलो मेरे गोपाल मैं खोई गईया तेरी सुधलो मुझे गोपाल मैं खोई गईया तेरी सुधलो मुझे गोपाल मैं खोई गईया तेरी और जब उसे कृष्ण कहीं नहीं मिलता तो वो भागती है ढूडने के लिए यमनातट पे भागती है वन्शिवट पे जाती है वो कारती है रंभाती है आज जब वो गाए उन निर्दई कसाईयों के बीच में फस्ती है तो उसकी आँख से अश्रू निकलता है और वो कृष्ण को जरूर पुकारती होगी हम शायद उसकी पुकार न सुन पाएं लेकिन वो जरूर आवाज लगाती होगी कहती है गाएं यमुना चटना नंदन बटना गोपी ग्वाल कोई दीखे कुसम लताना तेरी छटाना पाख पखेरों मोले दीखे कुसम लताना तेरी छटाना पाख पखेरों मोले दीखे अब साज भई घन शाम में खोई गई या तेरी अब साज भई गोपाल में कोई गई या तेरी भगवान कहते है कि कैसे जाओ मुझे क्या पता की तू कहा है तो और गाय बताते हैं मुझे अपने पास बुलाने का एक ही मार गहे क्या उठाओ अपनी वेणो। उठाओ अपनी बंशी और बस एक स्वर पुकार दो मैं जहां हूंगी आपकी वंशी को सुनके दोड़ी चलिया हूंगी वंशी के स्वरनाद से टेरो मधुरतान से मुझे पुकारो वंशी के स्वरनाद से टेरो मधुरतान से मुझे पुकारो राधा क्रेश्न गुविन्द हरी हर मुरली मनोहर नाम पिहारो राधा क्रेश्न गुविन्द हरी हर मुझे उबारो मेरे गोपाल में खोई गई या तेरी हर मुझे उबारो सुधनो मेरी गोपाल में कोई गई या तेरी हर सुधनो मेरे गोपाल में कोई गई या तेरी जोम भूडो मुझे गोपाल में कोई गई या तेरी मुझे उबारो